Hello friends, real fact stories में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप जानते ही होंगे कि द्रौपदी पांचों पांडवों की पत्नी थी, लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों हुआ था और द्रौपदी का जन्म कैसे हुआ था? अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको द्रौपदी से जुड़े कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जानने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, द्रौपदी पांचाल देश के राजा द्रुपद की पुत्री थी। द्रौपदी का जन्म राजा द्रुपद के यहाँ यज्ञ कुंड से हुआ था। नंबर दो, राजा द्रुपद ने पुत्र की प्राप्ति के लिए यज्ञ करवाया और उसी यज्ञ कुंड से द्रौपदी का जन्म हुआ था। नंबर तीन, जब द्रौपदी का स्वयंवर होने लगा तो स्वयंवर में एक शर्त रखी गई कि जो भी ऊपर लगी मछली की आंख को नीचे पानी में देकर निशाना लगाएगा वही उस स्वयंवर को जीतेगा। नंबर चार, कर्ण उस स्वयंवर को जीत सकता था, परंतु जब कर्ण की बारी आई तो द्रौपदी ने कर्ण को स्वयंवर में हिस्सा लेने से मना कर दिया। नंबर पाँच, अर्जुन ने पानी में देखकर मछली की आंख पर निशाना लगाया और स्वयंवर को जीतकर द्रौपदी से विवाह कर लिया। नंबर छः, द्रौपदी से विवाह के बाद जब अर्जुन उसे घर ले गए तो उन्होंने अपनी माँ कुंती से कहा कि देखो माँ, हम क्या लाए हैं। कुंती उस समय पूजा कर रही थी तो उसने बिना देखे ही कह दिया कि जो भी लाए हो सभी भाई आपस में बांट लो। नंबर सात, कुंती के इसी आदेश के कारण द्रौपदी पांचों पांडवों की पत्नी बनी। नंबर आठ, द्रौपदी के पांच पांडवों से विवाह का एक और कारण था। पिछले जन्म में द्रौपदी ने सर्वगुण संपन्न पति पाने के लिए भगवान शंकर की तपस्या की थी और उसने पति पाने की कामना पांच बार दोहराई थी। तब भगवान शंकर ने द्रौपदी की तपस्या से खुश होकर उसे पति का वरदान दिया और पांच बार दोहराने के कारण द्रौपदी को पांच पति मिले। नंबर नौ, जब पांडव कौरवों से जुए में अपना सब कुछ हार गए तो उन्होंने द्रौपदी को दांव पर लगा दिया और वे द्रौपदी को भी हार गए। नंबर दस, जब पांडव द्रौपदी को जुए में हार गए तो कौरव भरी सभा में द्रौपदी का चीर हरण करने लगे। नंबर ग्यारह, जब कौरव भरी सभा में द्रौपदी का चीर हरण कर रहे थे तो भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी की इज्जत बचाई थी। दोस्तों, तो ये थे द्रौपदी से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए।